तो जो कांग्रेस अभी टुकड़ों में बटी है, उन्नीस में भी नजर आया था, अब आगे भी चलेगा, सब एक हो गए हैं।
हाँ। नहीं नहीं, अब कोई टुकड़े पुकड़े नहीं, सब ठीक होएगी, सब ठीक होएगी।
अच्छा जी, अच्छा मैं मैं फिर ये इस बात पे आऊंगा।
ये जांबाज का आशीर्वाद है। हाँ
आप तो कह रहे हैं कि 24 में सवाल ही नहीं है कि राहुल जी प्रधानमंत्री ना बने, फिर भी नहीं तो उनतीस तो रास्ता खुला है, आप रहेंगे भी, आप रहेंगे भी।
हाँ, फिर क्यों कह रहे हो आप? ना नहीं, मैं सुनने नहीं चाहता।
मेरा सवाल तो सुनिए ना आप। अच्छा ठीक है, प्रधानमंत्री <laughs> नहीं नहीं, चलिए ठीक है, ठीक, चलिए राहुल जी बन गए प्रधानमंत्री 2024 में।
अगर मैं आंख बंद कर लूंगा, चले जाऊंगा। मैं क्यों सुनूं जो मैं, जो मेरी आत्मा नहीं मानती। हाँ हाँ
क्या उन जब अक्टूबर में चुनाव होंगे 2024 में Haryana के, तो यहाँ कांग्रेस सरकार आएगी?
हाँ, यस यस यस।
सवाल मेरा ये था वैसे। हाँ, आ जाएगी।
और एक और बताऊं, एक और बताऊं, करन जी जी देखो, ये मैं जवाब नहीं देगा।
कौन बनेगा मुख्यमंत्री, कौन बनेगा?
ये मैं एक बात बता रहा हूँ, आने आने वाले टाइम में मैं ये चैलेंज करता हूँ कि कालका से लेकर के सोनीपत तक जो ये हमारे को जीत कर चले जाते हैं, मैं, मैं आपको अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं 17 सीटें दूंगा लेकर, मैं खुद काम करूंगा। मैं इस उम्र में मैं जाऊंगा, मुझे कोई पोस्ट नहीं चाहिए, मगर कांग्रेस को जिता करके लाना मेरा ईमान, धर्म और कर्म है। और उसके बाद जो मेरे से बोलेगा उसकी का ताला खोल लूंगा, बस।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप सुन रहे थे जांबाज नाम से ये मशहूर हैं, आप इनको सुन रहे थे किस प्रकार से ये बुजुर्ग अब Rahul Gandhi के साथ भी कदम ताल यहाँ पर करेंगे। और इनका एक, आप मान लीजिए कि इनका ये कहना है, इनका संकल्प है कि अब की बार 2024 में Rahul Gandhi प्रधानमंत्री जरूर बनेंगे। और ना तो ये सुनना ही नहीं चाहते कि नहीं बनेंगे, ये तो ये मान के चल रहे हैं कि 2024 में उनको हर कोई प्रधानमंत्री बना के रहेगा और प्रधानमंत्री बनाएगा और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद उनके साथ है।
अरे भाई, क्या ऐसी कोई बात होगी मैं खुद कभी कर लूंगा। और और बोलो, क्या क्या करोगे तुम?
लेकिन 2024 में क्या होगा ये देखने वाली बात होगी। कैमरा पर्सन मोनू के साथ सुधीर पांडे, पंजाब केसरी टीवी, शाहबाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।